हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं दुलार चंद दास स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel study with Dular में। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, आप लोग वीडियो को बिना स्किप किए आप लोग पूरा वीडियो को देखिएगा। तो आइए आज का वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। दोस्तों इससे पहले मैं कई वीडियो बना चुका हूं, ऑलमोस्ट साठ वीडियो मैं बना चुका हूं, उससे ज़्यादा वीडियो बना चुका हूं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ दो वीडियो फेस टू फेस मैंने बना, बनाया है। और उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि पीछे साइड में आप लोगों को अगल बगल में दीवार का ईंटा दिखाई देता होगा, इसीलिए मैंने ये छोटा सा सेटअप तैयार किया है। आप लोग देख रहे हैं ये पर्दा मैंने लगाया है। आप लोग जानते होंगे कि कहीं से भी जो शुरुआत किया जाता है वो जीरो से ही शुरुआत होता है। किसी भी चीज़ का शुरुआत जीरो से होता है। दोस्तों आज जो बड़े बड़े यूट्यूबर हमारे और आपके बीच जो दिखाई पड़ते हैं, उन लोग भी कहीं ना कहीं जब शुरू किए होंगे यूट्यूब का वीडियो बनाना, उन लोग भी कहीं ना कहीं जीरो से शुरू किए होंगे। दोस्तों निश्चित रूप से आप लोगों ने वो कहावत तो सुनी होगी, संगति से गुण आत है, संगति से गुण जात है। जी हाँ दोस्तों, मैं कहना चाह रहा हूं कि आप लोग दिन भर किसी न किसी के साथ समय बिताते होंगे। आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए हैं या बहुत सारे लोग जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं फिर भी देखते हैं, तो वो लोग हमें समय दे रहे हैं, मुझे समय दे रहे हैं, और इसका मतलब है कि वो मेरा संगत कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से मेरा भी प्रभाव उन पर पड़ेगा। मैं जिस स्वभाव का आदमी हूँ, मेरा जो नेचर है, उस तरह का स्वभाव आप पे उसका असर आएगा, आप भी कहीं ना कहीं उससे प्रभावित होंगे। तो सबसे पहली बात, आप लोग कुछ मेरे लिए कुछ मेरे बारे में जान लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। मैं वो व्यक्ति हूँ जो एक बार किसी काम को शुरू कर दूं तो उसे ख़त्म किए बगैर नहीं छोड़ता। मैं उसे अंजाम तक जरूर पहुंचाता हूं। मुझे क्विट करने की आदत नहीं है, मुझे किसी चीज़ को छोड़ने की आदत नहीं, मैं किसी चीज़ को अधूरा नहीं छोड़ता, मुझे उस काम से भागने की आदत नहीं है। यही चीज़ यही चीज़ मैं आपके अंदर देखना चाहता हूं, यही चीज़ मैं आप में लाना चाहता हूं। दोस्तों मैं एक गांव से रिलेट करता हूं, मैं गांव का व्यक्ति हूं, गांव में रहने वाला हूं। हमारा ये देश यहाँ अस्सी परसेंट गांव है और ज़्यादातर लोग गांव में रहते हैं। कितने प्रकार की समस्या गांव में होती है, गांव के लोग किस किस समस्याओं से गुजरते हैं, मैं वो सारी चीज़ों को फेस कर चुका हूं, उससे गुजर चुका हूं। और मैं समझता हूं कि ज़्यादातर लोग जो गांव में रहते हैं आज भी उन समस्याओं को झेल रहे हैं। मैं आज भी गांव में रह रहा हूं और आज भी उस समस्याओं को झेल रहा हूं। पहले वो समस्याएं अधिक थी, अब कुछ कम हो गई है, लेकिन समस्या आज भी है। आज भी बहुत सारे बच्चों के साथ, बहुत सारे लोगों के साथ समस्याएं बनी हुई है।
तो उन समस्याओं को बच्चे कैसे पार करेंगे, कैसे झेलेंगे, इसके बारे में मैं आगे वीडियो और भी बनाता रहूँगा। तो इसी संबंधित मैं बात करूँगा। मोटिवेशन, उन बच्चों में मोटिवेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मोटिवेशन क्यों ज़रूरी है इसके बारे में पहले हम लोग समझ लें कि मोटिवेशन हमारे लिए क्यों आवश्यक है, किसको आवश्यक है। मोटिवेशन, मैं समझता हूं कि मोटिवेशन हर बच्चे को, हर व्यक्ति को, हर किसी को आवश्यक है। उससे क्या होता है, हमारा आत्मविश्वास, हमारा आत्मबल बना रहता है और हम किसी भी काम को एक जुनून के साथ करते हैं और उसमें सफलता हासिल होती ही होती है। हम इसको इस प्रकार से समझ सकते हैं, जब आप मोबाइल यूज करते हैं उसमें बैटरी लगा होता है, वो बैटरी को अगर हम चार्ज करते हैं, वो फुल्ली चार्ज कर देते हैं, वो काम करते रहता है। अब वो धीरे धीरे डाउन होते रहता है, धीरे धीरे डाउन होता है और एक समय ऐसा आता है पूरा पूरी डिस्चार्ज हो जाता है, फिर वो काम नहीं करने लगेगा। उसी तरह से हमारा विचार, हमारा मस्तिष्क, ये मोटिवेशन पावर हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। हम लोग जब बाहर निकलते हैं तो कई सारे लोग मिलते हैं, बोलते हैं अरे यार तुम ये काम कर रहे हो, ये पढ़ाई कर रहे हो या कुछ भी कर रहे हो, इसमें कुछ होने वाला नहीं है। अरे उस आदमी को देख लो, वो उसको देखा है ना, वो कुछ कर पाया क्या, पढ़ाई कर पाया, पढ़ाई से कुछ बन पाया, कुछ नहीं, ये कुछ होने वाला नहीं है, तुम इसको छोड़ दो, अपने काम पे ध्यान दो, दूसरा काम में लग जाओ। तो इस तरह का डीमोटिवेशन करने वाले लोग आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। तो वैसे लोगों से हम पे इफेक्ट पड़ता है। कई बार मैं खुद सोचने लगता हूँ। अभी हाल फिलहाल मैं अपने एक दोस्त से मिला, वो मैंने उसको बतलाया कि देखो मैं यूट्यूब में वीडियो बना रहा हूँ, तो वो कई सारे वीडियो दिखा के फिर बोल रहा है कि अरे यार ये ये सब कुछ होने वाला नहीं है, कुछ कुछ होने जाने को नहीं है, तुम मत करो ये सब। तो फिर मैंने तो उसे कुछ नहीं कहा, मैंने उससे कहा कि भाई मेरा जो है चैनल सब्सक्राइब कर लो, वो तो मेरा पुराना दोस्त था इसीलिए सब्सक्राइब भी कर लिया उसने। कभी कभी मैं खुद डिमोटिवेट हो जाता हूँ, परेशान हो जाता हूँ। जब उस दिन मैं वहाँ से आया फिर सोचने लगा कि अरे यार ये तो पता नहीं कुछ होगा या नहीं होगा, लेकिन फिर मैंने अपने आप को सेल्फ मोटिवेशन दिया और फिर अपने अंदर एक विश्वास आ गया कि हाँ हो सकता है। वही चीज़, वही विश्वास आपके अंदर मुझे लाना है कि आप कर सकते हैं, आप जीवन में सफल हो सकते हैं। तो इसके लिए स्टेप बाय स्टेप हमें चलना होगा, हमें एक सिस्टम से चलना होगा। तो वही सिस्टम जो हमारे अंदर होना चाहिए, मैं वो जो बतलाना चाहता हूँ वही चीज़ मैं आपको वन बाय वन वीडियो करके देता जाऊंगा। और यही चीज़ को मैं बतलाने के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। मेरा बहुत बड़ा ये उद्देश्य ये नहीं है, यूट्यूब वीडियो मैं बना रहा हूँ, मेरा बहुत बड़ा उद्देश्य ये नहीं है कि मैं पैसा नहीं कमा पैसा कमाना चाहता हूँ।
और ये सच बात यह है कि कोई यूट्यूबर ये बोल दे कि मैं पैसा कमाने के लिए वीडियो नहीं बना रहा हूँ, तो ये निश्चित रूप से गलत होगा, वो झूठ होगा। तो मैं भी ये भी नहीं बोलना चाहता कि मैं पैसा नहीं कमाना चाहता यूट्यूब से, लेकिन मेरा उससे भी बड़ा उद्देश्य ये है कि जिस चीज़ को मैं झेल चुका हूँ, जिस रास्ते पे चलने से जितनी कठिनाइयाँ मुझे हुई है, जिन परेश, जिन परेशानियों को जिन परेशानियों से मैं गुजर चुका हूँ, कम से कम आप उन परेशानियों को ना गुजरें, ना झेलें। मैं आज अपने लाइफ में बहुत सक्सेसफुल नहीं हूँ। मेरी सफलता आपसे है। आप सफल होंगे तब मैं सफल होऊंगा। लेकिन मैं चाहता हूं कि आप सक्सेस आप सक्सेसफुल हो। आप कैसे सक्सेसफुल होंगे, इन सारी चीज़ों के बारे में मैं अपने वीडियो में बात करना चाहता हूं आपसे कि आप एक सफल व्यक्ति कैसे बनेंगे। तो इसके लिए मोटिवेशन पावर होना बहुत ज़रूरी है। तो हमारे अगले वीडियो में आपको कई सारे मोटिवेशन वीडियो मिलेंगे, अपने आदतों को आप कैसे चेंज करेंगे इसके बारे में मिलेंगे। मैं आपको इस प्रकार के मोटिवेशन वीडियो, इस प्रकार से मोटिवेशन करना चाहता हूं। आप समझिए कि समाज में जो घटनाएं घटती है, जो आपके आसपास घटती है, जो आप रोजाना उससे गुजरते हैं, मैं गुजरता हूं, मैं गुजरा हूं, उस तरह के मोटिवेशन, कोई इस तरह का मोटिवेशन जो वीडियो आते हैं कि उसने, उस महान व्यक्ति ने ये काम किया, उसने ऐसा किया, आप वैसा कर सकते हैं। मैं उन चीज़ों को बहुत दूर की मोटिवेशन को आपको नहीं देना चाहता। मैं आपको मोटिवेशन आपके घर से देना चाहता हूँ। मैं आपको मोटिवेशन मैं खुद से देना चाहता हूँ। मैं आपका मोटिवेशन आपके मोहल्ले से, आपके पड़ोसी से, आपके अगल बगल से, मैं आपको वहाँ से मोटिवेशन देना चाहता हूँ। जो आपको दिखता है, जो आपके अगल बगल लोग जीते हैं, वैसे मोटिवेशन मैं आपको देना चाहता हूँ। इससे क्या होगा कि आपको आंखों देखा मोटिवेशन जब मिलेगा तो आप वाकई में इंस्पायर होंगे और आप वैसा कुछ करेंगे जो आप खुद विश्वास नहीं किए होंगे, वैसा चीज आप कर गुजरेंगे और आप बुलंदियों पे पहुंचेंगे। इसके लिए मैं वीडियो बनाना चाहता हूं। ऐसे ही वीडियो आप लोगों को मिलेंगे आगे आने वाले समय में, यही वीडियो मिलेंगे जिससे आपका जीवन में बदलाव आ सके। मैं जीवन को बदलने के लिए, आपका जीवन को बदलने के लिए वीडियो बनाना चाह रहा हूं। ये मेरा सबसे बड़ा उद्देश्य मेरा ये है। ये मेरा उद्देश्य बहुत बड़ा नहीं है कि मैं पैसे कमाने के लिए सिर्फ वीडियो बनाना चाह रहा हूं। मेरा सबसे बड़ा उद्देश्य है आपकी ज़िंदगी को मैं बदल सकूं। अगर एक ज़िंदगी बदलूंगा तो एक से दस ज़िंदगियां बदलेंगी, और दस ज़िंदगियां से सौ ज़िंदगी, और सौ ज़िंदगी से फिर हजारों ज़िंदगियां बदलेंगी। अगर इस तरह से ज़िंदगियां बदलती गई तो फिर हमारा देश तरक्की क्यों नहीं करेगा। यही उद्देश्य है मेरा। इसी के लिए मैं काम करना चाहता हूं यूट्यूब में। आज का वीडियो में यहीं तक। अगले वीडियो में आप लोगों को निश्चित रूप से कोई इम्पोर्टेंट मोटिवेशनल वीडियो मिलेगा। तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।